मैं हूं विपलब कुमर विशार्ष। आप देख रहे हैं ए डिजिटेल डिजिटेल वैट है। ए 30 किलो कव वैट माप चकता है। इसका ए एसी पर भी चलता है डी सी पर भी चलता है। मतलब इसली से भी चलता है इसका अंदर दोस्तों बैटरी इंक्लूडिंग है आभी यह यह स्ट पे तनने कर रह यह जब आप देख रहे रहे हैं है यह फ्रेश नहीं हो अब इसको हम एसी पे केशे करके चलेगा वो बनाएगे आप देखिए पहले तो है एक खोल लीजिए एक खोल लीजिए इसका बाद इसका पीछे चार इसको खोल लिए पर ध्यान से खोलिए उसका डिस्प्ले ना टूटे आप देख रहे हैं दिखिए एक चार है दो खुल गया अब यह तीसरा आप एक चोड़ा आपका ओपन हो गया आप इस डिस्प्ले को खोल लीजिए आइस्ता से खोल दिखिए इसका डिस्प्ले का कनेक्शन इसका है एक एसी के मतलब बैटरी चार्ज होने के लिए और एसी पर चलने के लिए इसमें बार और जीरो टैंस्वर्मा लगा हुआ होता है वान एमपियर क्या अब हम अभी पहले चेक करेंगे इस एसी वैर को यह वैर भी खराब हो सकता है आप मार्टिमिटर से पहले देख लीजिए यह एसी वैर ठीक है या है या नहीं है एसी वैर तो अभी काम नहीं कर रहा है मतलब के इदर से देखना परेगा इसका टैंस्वर्मा खराब है या इसका टैंस्वर्मा का एसी इंपूट मतलब इसका टैंस्वर्मा खराब है या यह आपको देखाएंगे अभी इससी टैंस्वर्मा लागाने से यह काम करता है या नहीं इस ट्रैंस्फरमा से आपका यह एक 6 बोल्ट का बेटरी रहता है इस बेटरी चार्ज होने का बाद यह काम करता है यह 6 बोल्ट का मेशीन है यह 6 बोल्ट से ज्यादा देने से इसका बूर्ट माइक्रो परसेसर खराब हो जाएगा आप में एक ट्रैंस्फरमा लाके लगा के देखता है बारो जिरो बारो का में नया लाके लाया है अब इसको हम कनेक करते है यह है आपका डीसी बारो बोल्ट का मतलब एसी निकालेगा यह है में एसी इसमें जोड़ दीजिए इसमें छोड़ दिया दोस्तों अब मैं इसको पहले टेश कर लूँगा चलता है या नहीं चलता है यह देखिए दोस्तों इसका रेट प्लाइट जल गया मतलब इसका मेशिन सही हो गया अभी यह एसी पे भी चलेगा इसका बैटरी चार्च हो जाएगा यह सही हो गया अभी दोस्तों ठाच जब दोस्तों इसकोड़ी और बेनकोव को जिरुड़ दवाइड